हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं। क्यों इंपॉर्टेंट मैं अभी बताऊंगा। एक रिसेंटली न्यूज़ आई है और वो न्यूज़ की वजह से ये हमारे लिए प्री के अंदर क्वेश्चन आ सकता है और मेंस के अंदर भी इनफैक्ट ये क्वेश्चन आ सकता है। इवन आपकी जो डेली लाइफ है उसके अंदर भी इसका बहुत बेनिफिट है। आपके घर के अंदर आपने ये बातें सुनी होंगी। यहाँ पे millets की बात हो रही है कि भाई क्या हम जो आजकल आप देख रहे हो कि बहुत ज़्यादा लोग डाइट कॉन्शियस हो रहे हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, राइस और wheat को रिप्लेस करके millets का यूज़ कर रहे हैं। क्या बेनिफिट है, क्या न्यूज़ है, ये सारी बातें करेंगे दोस्तों। यहाँ पे यहाँ पे 2023 के अंदर रिसेंटली जो यूनाइटेड नेशन ने डिक्लेयर किया 2023 जो है वो होगा international years of millet. So that's why it is important from prelim perspective. ये इंपॉर्टेंट है, हो सकता है मेंस के अंदर भी क्वेश्चन आ जाए, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो इसके ऊपर बात करेंगे। आपने बहुत सी millets के बारे में सुना होगा घर के अंदर, तो ये सारी चीज़ें हैं जहाँ पे आपने वो मिक्स करके कोई बना के एक आटा बनाते हैं, उसकी रोटी बनाते हैं, उसको वो खाते हैं, है ना, कंज्यूम करते हैं कि ये अच्छा है। ओके, तो यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों, तो इससे पहले एक और न्यूज़ है दोस्तों कि आपको पता है क्रैश कोर्स जो है हमारा 2023 का ये लॉन्च हो चुका है और यहाँ पे डेली क्लासेस होती हैं, सब्जेक्ट वाइज होती हैं, है ना। तो जो साइंस एंड टेक है मैं डील करता हूँ, सिमिलरली अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग फैकल्टी है। तो यहाँ पे स्टैटिक कंसेप्ट भी पढ़ाए जाते हैं, जो भी करंट अफेयर न्यूज़ में है और जो रिसेंट टाइम के अंदर आया है वो उस टॉपिक से रिलेटेड हम बात करते हैं। मेंटोरशिप है वन टू वन और एमसीक्यू बहुत ज़्यादा हैं जो आप सॉल्व कर सकते हो, एट फुल लेंथ टेस्ट भी है। लेकिन पहले जैसा आपको पता है कि इसका प्राइस जो था इलेवन ट्रिपल नाइन था, अब ये जो प्राइस है ये इसको काट दो तो यहाँ पे सेवन ट्रिपल नाइन यहाँ पे आपको प्राइस मिल जाएगा। तो ये इस कॉस्ट के अंदर आप ये कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव क्लासेस होती हैं तो आप अपने क्वेश्चन जो भी हैं यहाँ पे पूछ भी सकते हैं। चलिए तो हम बात करते हैं कि millets के बेनिफिट बहुत हैं। आपने पता नहीं कितनी यूट्यूब पे वीडियो देख ली होगी, है ना, कि ये millet के आपके मदर बोलती हैं कि बच्चा ये खाओ, है ना। तो वैसे तो स्मेल उनकी अच्छी नहीं लगती मुझे भी, तो लेकिन हाँ मैं खुद तो बहुत ज़्यादा कंज्यूम नहीं करता, बट आपको तरीका बताऊंगा यहाँ पे। तो ये वेट लॉस के अंदर यूज़ होता है, देन बहुत सी डिजीज़ है, इवन आपका डायबिटीज़ के अंदर बेनिफिट होता है। तो डायबिटीज़ का एंगल जो है समझना जरूरी है हर घर के अंदर। आजकल देखो डायबिटिक पेशेंट हमें मिल ही जाता है। इसके अलावा और भी बहुत से बेनिफिट है, तो यहाँ पे आपको याद नहीं करने, यहाँ पे हमने समझने। तो यहाँ पे क्यों millet यूज़ करना है तो उसके बारे में बात करेंगे। तो ये बहुत से बेनिफिट हैं इसके अंदर। यहाँ पे देखो, एक तो हम नॉर्मली जो क्रॉप है ग्रो करते हैं, जहाँ पे हम wheat राइस की बात करते हैं, तो एक तो हमें पता है, ज्योग्राफी हमने पढ़ी है, वहाँ पे ये बोलते हैं भाई पानी बहुत ज़्यादा कंज्यूम करता है, है ना। तो यहाँ पे एक तो देखो इसके अंदर बेनिफिट क्या है कि लो रिक्वायरमेंट ऑफ वाटर, ठीक है। दूसरी बात है कि जो ड्रॉट है वो टॉलरेंट है, तो और इसका जो आ, साइकिल है, जो जब मतलब ये ग्रो करती है, पूरी हार्वेस्ट करते हैं, तो वो भी बहुत शॉर्ट है। तो मतलब यहाँ पे हमें क्विकली इसका बेनिफिट भी मिल सकता है। इसके अलावा न्यूट्रिशन बेनिफिट की बात हम करेंगे। देखो दो तरह के क्वेश्चन है, अगर आपको ज्योग्राफी के एंगल से क्वेश्चन आता है तो ये वाला एरिया आपको देखना है। इसके अलावा इंडिया के अंदर बाजरा कहाँ पे है, जो रागी कहाँ पे ग्रो की जाती है ज़्यादा, कौन सी स्टेट है, वो आपने एंगल देखना है, ज्योग्राफी के अंदर आता है। यहाँ पे हम बात करेंगे न्यूट्रिशन की, तो न्यूट्रिशन के अंदर देखो हम यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं कि राइस और wheat, तो अगर हम देखेंगे कार्बोहाइड्रेट है, इनके अंदर काफ़ी ज़्यादा कार्ब हमें देखने को मिलती है।
लेकिन हम ये देखते हैं कि अगर आप देखो गरीब बच्चे जो हैं जिनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो कोई प्रोटीन डाइट ले पाए, तो उनके अंदर प्रोटीन की भी थोड़ी सी कमी आ जाती है वहाँ पे, जिसकी वजह से मसल वास्टिंग, लो वेट, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो यहाँ पे ये जो चीज़ें हैं वो पूरी कर देता है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे प्रोटीन की बात करें तो ज्वार बाजरा के अंदर बहुत अच्छा खासा प्रोटीन है दोस्तों। ज्वार बाजरा के अंदर अगर मैं यहाँ पे आपको बताऊं तो 10 टू 11 ग्राम जो है पर 100 ग्राम जो है उसके अंदर इतना यहाँ पे प्रोटीन जो पाया जाता है। अगर आप बात करें हम व्हीट की, होल व्हीट की, तो वो थोड़ा सा इसके कंपैरिजन है, बट राइस के अंदर आप देखोगे वो बहुत कम है उसके अंदर प्रोटीन। तो राइस के कंपैरिजन तो यहाँ पे हमें प्रोटीन मिल रहा है, ठीक है, ये बात होगी। दूसरा फाइबर है, अराउंड 11 ग्राम पर 100 ग्राम जो है इसके अंदर फाइबर पाया जाता है। फाइबर बहुत ज़रूरी है। फाइबर की बात करेंगे क्यों ज़रूरी है, देखो हमने फूड खाया और मान लीजिए आपने कोई कार्बोहाइड्रेट खाया, कार्बोहाइड्रेट इन द सेंस आपने राइस खाया, चपाती खाई या कुछ ऐसी चीज़ें खाई, तो होगा क्या, उसके अंदर कार्ब है तो वो जैसे ही बॉडी के अंदर जाके डिग्रेड होती है, एकदम से हमारा ब्लड शुगर लेवल जो है स्पाइक करता है ऊपर को, ठीक है। उस जो ब्लड शुगर लेवल जो है हमारा एकदम से स्पाइक करता है क्योंकि वो बहुत ही तेज़ी से डाइजेस्ट हो जाती है, ब्रेकडाउन हो जाती है। ब्लड शुगर लेवल अपना बढ़ गया तो इस केस के अंदर क्या आ गया, इंसुलिन आएगा, इंसुलिन इसको डिक्रीज करेगा। कैसे करता है बात करेंगे। तो यहाँ पे अगर फाइबर है, फाइबर क्या करता है बेसिकली इसी डाइजेशन को स्लो कर देता है, ठीक है, मतलब थोड़ा थोड़ा हल्लू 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 काम चलता है, तो अपना इतना जल्दी जो ब्लड शुगर लेवल बढ़ता नहीं है। तो इससे क्या है, एक मेंटेन लेवल रहता है कि मान मान लो नॉर्मल फूड है वो दो तीन घंटे के अंदर डाइजेस्ट होता है, ये थोड़ा सा उससे ज़्यादा टाइम ले लेता है। तो फाइबर का इसके अंदर बहुत बेनिफिट है। तो यहाँ पे फाइबर आ जाता है। आपने घर में आ, कहते हैं ना सैलड खाओ, ये वो सारा खाओ, तो उसके अंदर भी फाइबर होता है, तो हमें बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें आयरन की, तो बाजरा के अंदर ये आयरन हमें ज़्यादा मिलता है, देन रागी के अंदर कैल्शियम बहुत है। बहुत से लोग हैं आजकल कैल्शियम की कमी हो रही है और वो हम टैबलेट खाते हैं, तो वो रागी कंज्यूम कर सकते हैं, बढ़िया एक मतलब उसका अलग बेनिफिट है। बाजरा के अंदर इसके अलावा विटामिन बी थ्री बहुत ज़्यादा है दोस्तों, तो ये बी थ्री नायासिन भी जिसको बोलते हैं, तो ये क्या है बेसिकली ट्राईग्लिसराइड जो फैट है हमारी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा अब्जॉर्ब होती है उसको ही कंट्रोल करता है। तो इट मीन्स कि फैट के कंटेक्स्ट के अंदर भी हमें बहुत ज़्यादा फैट नहीं बढ़ेगी, जो कार्डियक जो डिजीज़ है उससे रिलेटेड है, प्रोटीन का कंटेंट इसके अंदर अच्छा है और फाइबर। तो अगर आपको एक इजी वे के अंदर समझना है तो हमें यहाँ पे तीन चार बेनिफिट मिल रहे हैं। एक तो जो फाइबर मिल रहा है, फाइबर मिल रहा है जिसकी वजह से जो हमारा जो ब्लड शुगर लेवल है वो कंट्रोल रहता है। दूसरा दोस्तों हमें यहाँ पे प्रोटीन भी अच्छा खासा मिल जाता है, इसके अलावा माइक्रो न्यूट्रिएंट वगैरह भी काफ़ी इसके अंदर मिलते हैं। तो ये दो चीज़ें हैं जिसके लिए हम इसको टारगेट कर रहे हैं। अब यहाँ पे ग्लाइसेमिक इंडेक्स देखा जाता है, आपने बहुत बार यूट्यूब पे वीडियो या कहीं ना कहीं पढ़ा होगा glycemic index. Glycemic index basically हम फूड का निकालते हैं। फूड का इस तरह से निकालते हैं कि वो जो फूड है हमारा ब्लड शुगर लेवल कितनी तेजी से राइज करता है उसको बोलते हैं जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स। जैसे आप व्हाइट ब्रेड कंज्यूम करते हैं तो जैसे आपने खाई तो ब्लड शुगर लेवल बहुत तेजी से अपना ऊपर उठता है, तो इट मीन्स कि उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होगा। तो हम इसको लो से लेके जैसे 55, पचास पचास पचपन तक हम लो मानते हैं, सत्तर और पचपन और सत्तर के बीच में हम मीडियम मानते हैं, उससे ज़्यादा जो हाई मानते हैं। तो जो लो है, जहाँ पे जहाँ पे हाई फाइबर आपकी डाइट्स आएंगी, वो सारी उनके ग्लाइसेमिक इंडेक्स लो होते हैं, तो वो हमें बेनिफिट देती हैं, उनसे एकदम से शुगर लेवल राइज नहीं होता। अब यहाँ पे शुगर लेवल की बात मैं बार बार कर रहा हूँ कि शुगर लेवल राइज हो गया, शुगर लेवल, अब इसका फंडा क्या है? देखो, हमने कोई ऐसी चीज़ खाई जिसके अंदर शुगर ज़्यादा है, तो it means के ब्लड के अंदर जो है अपना ग्लूकोज का लेवल बढ़ गया, ठीक है। अब इस ग्लूकोज को मैनेज कैसे करना है, ठीक है, नॉर्मल ब्लड शुगर लेवल हमने लेके आना है। तो हमारे बॉडी के अंदर क्या होता है कि पेनक्रियास है, पेनक्रियास के अंदर बीटा सेल होते हैं, वो जैसे ही शुगर लेवल बढ़ता है वो इंसुलिन को कहते हैं भाई चल रिलीज करते हैं तुझे आज, ठीक है। तो अब ये इंसुलिन रिलीज हो गया, इंसुलिन ने देखा यार ब्लड के अंदर तो शुगर बहुत है, अब ये किडनी के अंदर यहाँ वहाँ जाएगी तो दिक्कत पेश हो सकती है, तो इसको शुगर को हमने ग्लूकोज को स्टोर करना है। तो ये क्या करता है, जो आपके ग्लूकोज है उसको उठा के सेल के अंदर डालना स्टार्ट कर देता है और लिवर के अंदर ये एज ए ग्लाइकोजन जो स्टोर हो जाती है। तो it means कि अब हमारा, क्योंकि वो ग्लूकोज ग्लाइकोजन के अंदर कन्वर्ट होकर लिवर के अंदर स्टोर होगी, तो अब हमारा ग्लूकोज लेवल जो है, ठीक है, वो जो है वो कंट्रोल हो गया, ठीक है। अब दूसरी बात कि मान लीजिए ग्लूकोज लेवल बहुत ज़्यादा कम हो गया, तो जो स्टोर है वो यूज़ तो करेंगे, तो उस टाइम पे जो पेनक्रियास है उसके अल्फा सेल जो है वो ग्लूकागॉन को रिलीज करते हैं, ग्लूकागॉन, ठीक है। अब ये ग्लूकागॉन क्या करता है, उसी ग्लाइकोजन को वापस ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट करता है, ब्लड शुगर लेवल को फिर मेंटेन कर देता है। तो जब लो होता है उसको तो हाइपोग्लाइसेमिया, जैसे कई कभी कभी हमारी जुबान बहुत ज़्यादा सूख जाती है ना, तो वो सारी कंडीशन इसके अंदर आ जाती है। तो इस तरह से मेंटेन होता है। लेकिन दिक्कत कहाँ आती है? दिक्कत यहाँ पे आती है कि अगर आप जैसे मान लीजिए बहुत ज़्यादा राइस खाते गए खाते गए, ठीक है, या wheat को बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं, ऐसे कार्बोहाइड्रेट सोर्स हैं या शुगर जिसके अंदर बहुत ज़्यादा हम कंज्यूम करते जा रहे हैं, तो हमारी बॉडी के अंदर धीरे धीरे हो जाता है इंसुलिन रेजिस्टेंस, है ना। ये मेनली कहाँ पे होता है? डायबिटीज़ टू के अंदर, टाइप टू के अंदर ये हमें चीज़ देखने को मिलती है। इंसुलिन रेजिस्टेंस कैसे होता है उसके ऊपर बात करेंगे। हेल्दी पर्सन जो है, है ना, जिसके अंदर जो नॉर्मल है, उसके अंदर क्या होता है कि जैसे आपने खाना खाया, अब ब्लड के अंदर ग्लूकोज आ गया, ग्लूकोज बढ़ गया, तो आपको पता है कि अब पेनक्रियाज क्या करेगी, इंसुलिन को रिलीज करेगी। इंसुलिन रिलीज हुआ, उसने ग्लूकोज को पकड़ा और वो उठा के सेल के अंदर ले गया और वहां पे चला गया। तो it means के ब्लड शुगर लेवल अब नॉर्मल हो गया। टाइप वन जो डायबिटीज़ होती है, जो नॉर्मली यंग होते हैं या बच्चे होते हैं उनके अंदर ये पाई जाती है, उसके अंदर क्या होता है कि ग्लूकोज, हमने खाना खाया, ग्लूकोज रिलीज हुआ, लेकिन यहाँ पे पेनक्रियाज जो है इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं करती। तो अगर ये नहीं करेगी तो इस ग्लूकोज को उठा के सेल के अंदर कौन लेके जाएगा, नहीं, तो यहाँ पे जाता नहीं है, तो उनको मेडिसिन वगैरह ये सारी चीज़ें लेनी पड़ती है। टाइप टू जो है वो with the time later stage के अंदर आती है, उसके अंदर क्या होता है, ग्लूकोज रिलीज हुआ, इंसुलिन भी रिलीज हुई, ठीक है। अब इंसुलिन ने क्या किया, ग्लूकोज को पकड़ के सेल के अंदर लेके जाना शुरू किया, लेकिन सेल जो है उसको रिस्पॉन्ड नहीं करते, जो सेल के रिसेप्टर हैं वो रिस्पॉन्ड नहीं करते, वो कहते हैं हम लेना नहीं है हमें, है ना। तो अब यहाँ पे क्या हो जाता है, इस कंडीशन को बोलते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस। जब सेल है इंसुलिन को रिस्पॉन्ड करना बंद कर देते हैं। अब ये बंद क्यों कर देते हैं उसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे मान लो आपने फूड खाया, ठीक है, जिसके अंदर हाई शुगर है, ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ से जो ब्लड ग्लूकोज लेवल है अपना बढ़ गया, ब्लड ग्लूकोज लेवल यहाँ पे बढ़ गया। अब बॉडी क्या करेगी, पेनक्रियाज इंसुलिन रिलीज करेगी, ठीक है। ये मान लो ये है अपना सेल, ठीक है। पेनक्रियाज क्या करेगी, यहाँ पे इंसुलिन को रिलीज करेगी, भाई जा, है ना, ब्लड शुगर लेवल है उसको कंट्रोल कर। तो यहाँ पे ये इंसुलिन ग्लूकोज लेके सेल के पास जाएगा, सेल बोलेगा क्या बात है, ये बोलेगा ग्लूकोज लेके आया हूँ, तो ये सेल कहेगा ठीक है मुझे एनर्जी के लिए चाहिए, तो वो ले लेता है। अब हम हटने वाले नहीं, हम फिर जाके आया ना, एक रसगुल्ला तो बनता है, है ना, तो एक लड्डू एक रसगुल्ला, और इसी चक्कर में तो हम फिर एक रसगुल्ला हो गया। तो यहाँ पे जैसे हमने रसगुल्ला खाया, अब ये फिर ब्लड शुगर लेवल बढ़ गया। तो यहाँ पे फिर इंसुलिन को बुलाता है, बात सुना, तो इंसुलिन कहता क्या है, तो कहता कि भाई ले जा, यहाँ पे ग्लूकोज सेल के पास ले जा। सेल कहता है यार क्या है भाई, इतनी ग्लूकोज लेके आ रहे हो भाई, मुझे इतना नहीं चाहिए, मेरी एनर्जी के लिए सफिशिएंट है। ये कहता कि नहीं भाई थोड़ा सा ले ले। तो सेल दुखी होकर कहता कि चलो ठीक है दे दे। फिर ये वापस जाता है, इधर से एक और शादी आ जाती है और ये एक शादी का लड्डू यहाँ पे एक और आ गया, ठीक है। अब ये फिर बुलाता है, कहता है बात सुन यार, जा चला जा। कहता ये कहता है भाई सेल पहले चिड़चिड़ा हुआ पड़ा है, वो मरेगा। कहता नहीं, तो ये जाता है, उसको बोलता है कि यार ग्लूकोज ले ले, ठीक है। वो कहता है कि भाई अब मुझे ज़रूरत ही नहीं है, इसकी बेइज्जती करता है इंसुलिन की कि भाग जाए यहाँ से, दोबारा मत आना। तो ये इंसुलिन चला जाता है। तो सेल फिर उसके बाद क्या होता है कि हम कहते हैं कि यार खाना खाया तो थोड़ा सा गुड़ वगैरह है ना, ये तो बनता है, गुड़ हमने फिर खाया। फिर ये बॉडी कहती है इंसुलिन को बात सुन यार, ये ले जा, है ना। अब ये फिर लेके जाता है, तो सेल इसको फिर डांटता है, कान के नीचे देता है दो तीन, और इसको भगा देता है। तो ये बॉडी उसके पास जाता है, कहता है यार ये तो डांटता है, कहता क्या हुआ, कहता बेइज्जती की, कहता किसी ने देखा, कहता नहीं, तो कहता फिर कौन सी बेइज्जती है जब तूने मानी नहीं, है ना। तो इस तरह से जो है सेल धीरे धीरे क्या करता है कि सेल फ्रस्ट्रेट हो जाता है। वो कहता है कि यार अगर ये इंसुलिन दिखा तो मेरा दरवाज़ा बंद है, मैं इसको एंटर नहीं करने दूंगा, ठीक है। तो बार उसके बाद क्या होता है कि इंसुलिन जा रहा है, काम कर रहा है, लेकिन सेल है इसको एंट्री नहीं दे रहा, ठीक है। और सेल जो है उसकी रिजर्व एनर्जी जो होती है वो कंज्यूम कर लेता है, बॉडी कंज्यूम करती है, और यहाँ पे वेट लॉस होने लगता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये वाला ग्लूकोज जो है, है ना, जो बार बार वो लेके जा रहा है, उसको वो कहता है कि मुझे लेना ही नहीं है, मैं चाहे ऐसे कहता वेट लॉस हो जाए बॉडी का, लेकिन लेना नहीं। तो यहाँ पे बॉडी का काफ़ी ज़्यादा वेट जो है वो ड्रॉप होने लगता है। अब इस कंडीशन को बोलते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस। अब इसकी ट्रीटमेंट क्या है कि आप लो जो शुगर लेवल है, है ना, उसको लो ऐसी डाइट लो, जैसे आपने millets वगैरह ली तो उससे क्या होता है ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल रहता है, हम फाइबर ज़्यादा खाते हैं तो धीरे धीरे जो है ये जो लेवल है जब ग्लूकोज का बहुत ज़्यादा कम हो जाता है तो बॉडी बॉडी के अंदर, ब्लड के अंदर, तो धीरे धीरे सेल जो है दोबारा रिस्पॉन्ड करना स्टार्ट करता है। तो इसी तरह से जैसे मान लो आपके घर के बाहर अगर इजी वे के अंदर समझना है, सेल्समैन कोई आ रहा है, बार बार आ रहा है कि ये ले लो वो ले लो, तो आप एक दो बार ले लिया, तीसरी बार फिर उसने खड़काई बेल के भाई ले लो आप ले लो, उसके बाद आप कहते हो बंद ही कर दो। धीरे धीरे क्या होता है कि एक महीने बाद हमें लगता है कि यार वो आया ही नहीं, है ना, कि भाई वो ये चीज़ लेनी थी, पहले तो हमने बंद कर दिया। अब इसी तरह होता है कि सेल कहता है यार आजा, तो इंसुलिन फिर जाता है, रिस्पेक्ट करता है इसकी और थोड़ा सा ग्लूकोज ले लेता है। इसी तरह से दोस्तों इंसुलिन रेजिस्टेंस का ये ट्रीटमेंट है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये बेसिकली है क्या कि आपका जो बॉडी है उसको किस तरह से हमने मैनेज करना है। अगर आपको ये समझ आ गया, अपने आप पेरेंट्स को बताओ। इवन मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, बहुत से हैं जैसे millet है, millets वगैरह कुछ लोग नहीं पसंद करते हैं, खा नहीं सकते, तो आप क्या कर सकते हो, जो नॉर्मल जो खाना खाते हो है ना, उसके अंदर साथ में फाइबर ऐड कर लो। अब ये फाइबर क्या करेगा, ये फाइबर बेसिकली आपकी जो डाइजेशन है उसको स्लो डाउन करता है। जब स्लो डाउन करेगा तो वहीं पे अपना एकदम से जो है ग्लूकोज का लेवल स्पाइक नहीं होगा। तो ये सारे बेनिफिट हैं इसके। तो इसके अलावा और अगर बात करें तो millet जो है कोलेस्ट्रॉल वगैरह अपना कम करता है, वो भी इसका बेनिफिट है। देखो कितने बेनिफिट है ना, तो इसको खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए ये आप कमेंट के अंदर बताना। तो अगर आपने टेस्ट किया है तो कैसा लगा, ठीक है, तो ये भी बताना। टाइप वन के अंदर अगर आपको प्री के हिसाब से याद रखना है, बॉडी प्रोड्यूस लिटिल और नो इंसुलिन, यहाँ पे हमने बात कर ली। टाइप टू के अंदर सेल ही नहीं मानता है ना, <laughs> दिल तो मान जाता है। गेस्टेशनल डायबिटीज़ होती है और टेम्परेरी कंडीशन होती है प्रेगनेंसी के अंदर। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे रिवाइज़ करना ज़रूरी है, क्योंकि ये टॉपिक मुझे भी लगता है यार ये इस बार में भी आ सकता है, because काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ में भी है और आजकल तो ट्रेंड भी है सोशल मीडिया के ऊपर, millet खाएंगे, रागी खाएंगे, है ना, पता होता नहीं कि रागी होती क्या है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे बात को ख़त्म करते हैं। I hope कि आपको समझ आया होगा। अपने पेरेंट्स के साथ शेयर करो इस वीडियो को और लाइक करो और कमेंट जरूर करके बताना कि आपने क्या खाया, किसी ने टेस्ट किया, या क्या बेस्ट कॉम्बिनेशन क्या है जिससे टेस्ट भी बना रहे और मन जो है वो भरता नहीं है, फिर खा लें हम तो, है ना, हम भी ट्राई करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, thank you.